नमस्कार, मैं हर्षराज और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम। जैसा कि हमने हमने पहले भी प्रेडिक्शन की थी केकेआर और हैदराबाद की, और हमने पहले मैच का भी किया था सीएसके और आरसीबी का। हालांकि हम चार दिन गायब रहे, कुछ वजह से हम बाहर रहे, लेकिन आज हम प्रेडिक्शन करेंगे आर आर वर्सेस डी सी, यानी कि राजस्थान रॉयल्स वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स। दोनों ही टीम काफ़ी तगड़ी टीम है, लेकिन इस बार देखना पड़ेगा कि दोनों टीम के क्या प्रदर्शन रहे हैं इस आईपीएल में, क्योंकि दोनों ही टीम ने अपने पहले मैचेस खेले हैं, जिसमें डीसी ने अपने पहले मैच को पहले मैच को हार गई थी और आरआर ने वो पहला मैच जीत रहा था और काफ़ी उम्दा प्रदर्शन किया था। तो आज हम इसी बात पे चर्चा करेंगे, या हम पिच रिपोर्ट की बात करेंगे, फिर हेड टू हेड की बात करेंगे और देखेंगे कौन सा प्लेयर आज छाप छोड़ सकता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो जयपुर का स्टेडियम है और पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो बैटिंग फेवर करता है। जी हाँ, ये बैटिंग पिच है और यहाँ पे स्कोर काफ़ी बार अच्छे खासे बने भी हैं और काफ़ी बार काफ़ी बार काफ़ी लोवेस्ट स्कोर भी बने हुए हैं। अगर हम पिच रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ पेसर्स को मदद मिल सकती है, हालांकि स्पिनर को भी मदद मिलेगी अगर शाम को नमी थोड़ी आ जाती है तो। हाँ, जयपुर की स्टेडियम है, काली मिट्टी की पिच है और देखना पड़ेगा कि इसमें क्या बदलाव आ सकता है। क्या डीसी अपने पेसर्स के साथ जाएगी या फिर अपने स्पिनर्स के साथ, या राजस्थान रॉयल्स अपने पेसर्स को सहारा देगी या फिर युजवेंद्र चहल के साथ जाएगी। कुल मिला के बात यह है कि ये स्पिन और पेसर्स के मुकाबले ज़्यादा भारी हो सकता है ये मैच, क्योंकि पेसर्स इसमें ज़्यादा छाप छोड़ सकते हैं और डिपेंड ये भी करता है कि कौन सा पेसर कितना एक्सपीरियंस है। तो चलिए बात करते हैं, अगर हेड टू हेड की बात करें दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स की, तो टोटल इन दोनों टीम ने टोटल इन दोनों टीम में 27 बार भिड़ंत हुई है, जिसमें से 13 बार दिल्ली कैपिटल्स ने बाजी मारी है, तो, तो वहीं 14 बार राजस्थान रॉयल्स ने बाजी मारी है। तो वहीं 14 बार डीसी ने मैच हारा और 13 बार राजस्थान मैच हारी है। तो कुल मिला के बात बराबरी का ही है, जिसमें अगर हम बात करें तो कुछ भी हो सकता है आज के मुकाबले में, लेकिन ज़्यादा फेवर हो रहा है कि राजस्थान रॉयल्स इस मैच को शायद जीत जाए। तो अगर हम बात करें फैंटेसी इलेवन की, जो आजकल लोग खेलते हैं सबसे ज़्यादा, तो फैंटेसी में सबसे ज़्यादा चॉइस होने वाले हैं Jos Buttler, Rishabh Pant, David Warner, Yashasvi Jaiswal, Ravichandran Ashwin, Mitchell Marsh, Axar Patel, Yuzvendra Chahal, Trent Boult, Sandeep Sharma, Avesh Khan, Kuldeep Yadav, Shimron Hetmyer और संजू सैमसन और रियान पराग। जी हाँ, ये ये कुछ हाल हैं। और अगर हम डीसी के स्क्वाड की बात करें, जो लास्ट मैच में भी खेली थी, तो डीसी के स्क्वाड में है David Warner, Mitchell Marsh, Shai Hope, Rishabh Pant और रिकी भुई और टी स्टब्स और अक्षर पटेल, सुमित कुमार, कुलदीप यादव, ईशांत शर्मा, खलील अहमद और अभिषेक पुरेल आ सकते हैं इंपैक्ट प्लेयर के रूप में, क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर में उन्होंने पिछले बार बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था, दस बॉल में बत्तीस मारे थे और अपनी छाप छोड़ दी थी। तो वहीं राजस्थान रॉयल्स की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो उसमें लगभग सभी प्लेयर काफ़ी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए। हालांकि पहले मैच में संजू सैमसन ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, रियान पराग ने भी थोड़ा सहारा दिया, लेकिन बाकी जो नामी बैट्समैन थे यशस्वी जायसवाल, जोस बटलर कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। शिमरोन हेटमायर भी थे, लेकिन वो भी कुछ अच्छा कमाल नहीं कर पाए। तो अगर हम बात करें तो इसमें है Yashasvi Jaiswal, Jos Buttler, Sanju Samson, Riyan Parag, Shimron Hetmyer, Dhruv Jurel, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Avesh Khan, Sandeep Sharma, Yuzvendra Chahal और इम्पैक्ट प्लेयर के प्लेयर के रूप में नांद्रे बर्गर आ जाते हैं आ, आ सकते हैं क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है पिछले मैच में भी। और अगर हम देखा जाए तो काफ़ी और भी प्लेयर्स हैं लेकिन वो बेंच मार्क में अभी भी बैठे हुए हैं। और अगर हम दोनों ही टीम के लास्ट मैच की बात की करें तो राजस्थान रॉयल्स ने अपना लास्ट मैच जीता था जिसमें संजू सैमसन ने बयासी रन मारे थे और वही रियान पराग ने तैंतालीस रन मारे थे। यशस्वी जायसवाल चौबीस पे, हालांकि उन्होंने टेस्ट में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया, यहाँ तक ओडीआई में भी अच्छा परफॉर्मेंस किया, पर अपने पहले मैच में नहीं कर पाए। खैर ये बात तो पहले मैच की है और देखना पड़ेगा कि आज ये प्लेयर क्या छाप छोड़ सकते हैं। और अगर विकेट्स की बात करें राजस्थान रॉयल्स की तरफ से तो किसने सबसे मतलब पिछले मैच के अगर हिसाब से हम बात करें तो ट्रेंट बोल्ट ने दो विकेट लिए थे, संदीप शर्मा ने एक विकेट और युजवेंद्र चहल ने दो विकेट लिए थे। तो कुल कुल मिला के बात की जाए तो आज हम पेसर्स के साथ जा सकते हैं क्योंकि पेसर्स को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी और काफ़ी ज़्यादा बाउंस भी देखने को मिलेगा जिसमें ड्यूरेबल इन नेचर वाली बाउंस मिल सकती है। और वहीं अगर डीसी की बात की जाए तो डीसी ने लास्ट मैच में डीसी के जो top ten bats top three batsman है जिन्होंने रन बनाए थे वो है शाई होप जो 33 रन बनाए थे। उसके बाद अभिषेक पुरल इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आए थे, बहुत अच्छा इंपैक्ट छोड़ा था, 10 बॉल पे 32 रन। तो हो सकता है ये आज भी खेले इंपैक्ट प्लेयर के रूप में ही, लेकिन खेले जरूर। डेविड वार्नर काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थी लेकिन उनतीस रन पर ही आउट हो गए थे। उसके बाद आते हैं कुलदीप यादव। जी हाँ, चाइना मैन बॉलर इंडिया के पास सिर्फ एक लौता बॉलर है और ये इम्पैक्ट डाल सकते हैं क्योंकि हालांकि ये स्पिनर है पर इनके पास काफ़ी अच्छा कलाइयों का मतलब कंधों का इस्तेमाल करते हैं और ये बल्लेबाज को परेशान करने में काफ़ी अच्छा सहयोग कर सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी कंजूसी से रन भी देते हैं। तो वहीं खलील अहमद की बात की जाए, जी हाँ, लेफ्ट आर्म फास्ट पेसर हैं और हो सकता है कि ये विकेट हासिल कर ले क्योंकि पेसर को तो वैसे भी मदद मिलने वाली है। और अगर ईशांत शर्मा की बात की जाए तो हाँ, राज और माफ़ कीजिएगा, दिल्ली कैपिटल्स के पास आ, वैसे पेसर्स की भरमार है लेकिन ईशांत शर्मा पिछले मैच में इंजर्ड हो गए थे। हो सकता है, उम्मीद है कि वो आज के मैच में खेले लेकिन उम्मीद थोड़ी कम ही है। और अगर बात की जाए बैटिंग पिच की, अगर कोई टीम यहाँ पे टॉस जीती है तो वो कोशिश करेगी कि वो पहले बैटिंग ही करे और अगर कोई टीम ये चाहती है कि अगर घास में थोड़ी नमी है तो वो कोशिश करेगी टॉस जीत के कि पहले बॉलिंग करेगी क्योंकि बैटिंग पिच है तो मुझे मतलब हमारे हिसाब से ये लगता है कि कोई भी टीम टॉस जीते या हारे तो टॉस जीतने के बाद कोई भी टीम बैटिंग करने का ही फैसला लेगी क्योंकि यहाँ पे एवरेज स्कोर की बात करें तो 150 रन है जो कि 150 है। और अगर अब सबसे ज़्यादा मेन प्लेयर की बात की जाए तो, तो आज के मैच में जो चल सकते हैं सबसे ज़्यादा भरोसेमंद तो उसमें है Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, Mitchell Marsh. जी हाँ, ऑलराउंडर भी अच्छे हैं और ओपनिंग भी करते हैं तो हो सकता है क्योंकि दोनों ही ऑस्ट्रेलियन प्लेयर ऑन ओपनिंग कर रहे हैं डीसी की तरफ से, तो तालमेल भी अच्छा है वार्नर और मार्श का, तो देखना पड़ेगा कि आज ये लोग क्या इम्पैक्ट करते हैं। उसके बाद आते हैं अक्षर पटेल और अक्षर पटेल तो आप जानती हैं बहुत अच्छे बॉलर हैं, स्पिनर हैं और अपनी टीम के लिए एकमात्र यही खिलाड़ी है जो हर घड़ी खड़े रहता है और हर मैच में इन्होंने निकाल के भी दिखाया है। तो वहीं बात करें उसके बाद आते हैं आवेश खान। जी हाँ, बहुत अच्छे पेसर है और बहुत अच्छी गति भी है इनकी, लाइन लेंथ बिगड़ती नहीं, गुड लेंथ पे बॉलिंग ज़्यादा करते हैं, लेकिन हाँ कभी कभी डगमगा जाते हैं, लेकिन अच्छे बॉलर हैं। युजवेंद्र चहल, जी हाँ युजवेंद्र चहल की चर्चा हो रही है इतने दिनों से और काफ़ी अच्छा खेल सकते हैं ये। हालांकि पेस पेसर को सहारा तो देती है, लेकिन युजवेंद्र चहल अपनी स्पिन से बल्लेबाजों को चकमा दे सकते हैं। उसके बाद ऋषभ पंत, जी हाँ काफ़ी सालों बाद, मतलब दो साल बाद अपना कमबैक कर रहे हैं। पहले मैच में तो उतना अच्छा इम्पैक्ट छोड़ नहीं पाए थे, तो उम्मीद करते हैं कि वो आज के इस मैच में अपना इम्पैक्ट छोड़ पाए। तो कुल मिला के बात की जाए कि अगर आज सबसे ज़्यादा विनिंग प्रोबेबिलिटी की बात की जाए तो राजस्थान के पक्ष में ये मैच दिखता है, क्योंकि राजस्थान के घर में ही हो रहा है। हालांकि राजस्थान का अपने घर में कुछ अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, अब तक दस मुकाबले हुए हैं उनके घर में, जिसमें से सिर्फ चार ही बार जीत पाई है। तो दोनों के दोनों की टीम की अगर प्लेयर्स की बात की जाए या फिर पिछले मैचेस के स्कोर की बात की जाए तो दोनों ही टीम के प्लेयर्स में उतार चढ़ाव तो देखने को मिला है। हालांकि संजू सैमसन बहुत अच्छे हैं। विकेट कीपर की बात करें तो जॉस बटलर, संजू सैमसन काफ़ी अच्छे ऑप्शंस मिल सकते हैं आपको फैंटेसी में, क्योंकि बहुत ही अच्छा है। और ऋषभ पंत भी हैं, तो फैंटेसी में आप इन लोग के साथ जा सकते हैं, क्योंकि बैट्समैन की वैसी भरमार होने वाली है। तो देखना होगा कि क्या आज के मैच में कौन टीम किस पर कितना भारी पड़ सकता है, क्या ऋषभ पंत अपना जलवा दिखा पाएंगे या संजू सैमसन अपना अपने पिछले मैच का परफॉर्मेंस यहाँ पर भी वापस से रिप्ले करके दिखा पाएंगे। फिलहाल मेरे साथ इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।